हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? अगर आप एक स्मार्ट वॉच परचेस करना चाहते हैं, चाहे जिस स्मार्ट वॉच के बारे में ये वीडियो है, चाहे आप उसको नहीं भी परचेस करना चाहते हैं, तब भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को आप अंत तक देखिए। अगर आप एक स्मार्ट वॉच परचेस करना चाहते हैं और आप कंपनी की तरफ से दिए गए एडवर्टाइजमेंट को देखते हैं तो आपको एक्चुअली डिस्प्ले के चारों साइड में कितना बेजल वगैरह वो आपको एग्जैक्ट पता नहीं चलता, because कंपनियां ब्लैक वॉच फेसेस को यूज करता है ताकि आपको ये चीज़ पता ना चले। एंड कई बार कंपनियां एक फुल स्क्रीन टाइप का बेजललेस डिस्प्ले भी दिखा देता है, बट बाद में जब आपके पास वॉच आता है तो आप देखते हैं कि चारों साइड में भाई काफी ज्यादा चिन्ह वगैरह मिल जाता है। बट जब मैंने इस dizo watch D2 power को अनबॉक्स किया तो भाई मैं शॉक होकर रह गया, because इससे पहले मैंने कोई भी स्मार्ट वॉच में नहीं देखा था कि जहां पर डिस्प्ले के साइज को ही गलत बताया गया या फिर ज्यादा बताया गया, बट एक्चुअली आपको वहां पर कम मिलता है। ऐसा ही कुछ हुआ है इस dizo watch D2 power के बारे में, सारा कुछ प्रूफ के साथ दिखाऊंगा क्यों मैं ऐसा कुछ बता रहा हूं। तो डेफिनेटली अगर आप एक स्मार्ट वॉच परचेस करना चाहते हैं तो आपको ज्यादा अवेयर रहने का जरूरत है। तो वीडियो का आप अंत तक जरूर देखते रहिए, काफी ज्यादा हेल्पफुल वीडियो आपके लिए होने वाला है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं डायरेक्टली इसके क्वालिटी के बारे में। दोस्तों जब dizo वॉच डी लॉन्च हुआ था उस वक्त मैंने उसको परचेस किया था और उसका जो क्वालिटी था वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग था प्राइस के हिसाब से, चाहे आप किसी भी सेगमेंट में देखिए, बट उसमें कॉलिंग का सपोर्ट नहीं मिलता था। तो रिसेंटली dizo की तरफ से इस वॉच को लॉन्च किया गया जिसका नाम दिया गया dizo watch D2 power. तो आपको लगेगा कि भाई dizo वॉच डी जो है उसी का एक अपग्रेडेड वर्जन है जहां पर आपको कॉलिंग का सपोर्ट भी देखने को मिलता है। ऐसा ही मैंने भी सोचा था, बट जब इस प्रोडक्ट को मैंने अनबॉक्स किया उसके बाद इसका जो क्वालिटी है वो मुझे एकदम भी उस लेवल का नहीं लगा। कंपनी की तरफ से मेंशन किया गया कि वॉच के फ्रेम में आपको मेटालिक कोटिंग मिलता है, पता नहीं कोटिंग कहां पर है क्योंकि बाहर के साइड में तो मुझे यहाँ पर सिर्फ पॉलीकार्बोनेट ही देखने को मिला है। एंड काफी ज्यादा लाइट वेट है, तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि अंदर में कोई भी मेटालिक कोटिंग वगैरह हो सकता है। बाकी सारा चीजों को देखेंगे तो पीछे के साइड में आपको सारा सेंसर देखने को मिल जाता है, चार्जिंग कनेक्टर का पोर्ट मिल जाता है, कॉलिंग का सपोर्ट है तो माइक एंड स्पीकर भी आपको देखने को मिल जाता है। एंड साइड में आपको एक सिंगल बटन यहाँ पर दिया गया, बटन के चारों साइड में आपको एक रेड जैसा यहाँ पर एनसेंट का यूज किया गया है। बटन देखने में काफी अच्छा लगता है, बट हाँ यहाँ पर कोई भी रोटेटेबल फंक्शन वगैरह आपको नहीं मिलता। आप इस बटन को प्रेस करके डिस्प्ले को ऑन ऑफ या फिर बैक के हिसाब से यूज कर सकते हैं। एंड यहाँ पर जो स्ट्रैप है वो आपको ट्वेंटी टू एमएम का मिल जाता है, बट जो बकल है वो आपको यहाँ पर प्लास्टिक का दिया गया है, तो ये चीज भी मुझे अच्छा नहीं लगा। साथ ही dizo वॉच डी में जो स्ट्रैप का यूज किया था वो बहुत ही अच्छे क्वालिटी का था, बट इसमें जो स्ट्रैप का यूज किया गया वो बहुत ही एक नॉर्मल सा क्वालिटी का है। हाँ काफी सॉफ्ट है, बट जो क्वालिटी है वो आपको काफी एवरेज टाइप का मिल जाता है। एंड वॉच का जो डिजाइन है उसमें भी आपको काफी चेंजेस देखने को मिलता है। अगर आप dizo वॉच डी के साथ कंपेयर करेंगे उसमें ऊपर का जो डिस्प्ले है वो आपको काफी ज्यादा कर्व देखने को मिलता था, बट इसमें जो कर्वनेस है वो काफी कम है। And definitely dizo watch D का डिजाइन बहुत अच्छा था, इसका डिजाइन उतना अच्छा मुझे नहीं लगा। सो ओवरऑल अगर बात करूं तो जब भी आप इस वॉच को पहनेंगे तो आपको थोड़ा चीप जैसा फील होगा। एंड मुझे लगता है कि जिस प्राइस में ये अवेलेबल है, लॉन्च ऑफर मैंने इसको सेवनटीन नाइनटी नाइन रुपीज प्राइस में परचेस किया था, रेगुलरली आपको दो हजार बाईस रुपए के अंदर देखने को मिल जाता है। एंड उस प्राइस में अगर आप अदर कंपनी को देखेंगे तो भाई काफी अच्छे बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। तो मेरे हिसाब से और थोड़ा इंप्रूवमेंट यहाँ पर डेफिनेटली होना चाहिए था। चलिए दोस्तों ये बात करते हैं कंपनी के झूठ के बारे में। कंपनी की तरफ से मेंशन किया गया कि यहाँ पर आपको 1.91 इंच का एक डिस्प्ले मिल जाता है एंड ऐसा बॉक्स के ऊपर भी देखने को मिलता है, सारा स्पेसिफिकेशन हर जगह पे आपको देखने को मिलता है, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चलिए मैं आपको यहाँ पर प्रूव करके दिखाता हूँ। तो इस dizo watch D power के अंदर आपको 1.9 इंच का एक डिस्प्ले मिल जाता है, ऐसा कंपनी का कहना है। अगर आप इसके बॉक्स के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर भी वही सेम चीज़ें मेंशन किया गया है। तो चलिए अभी हम लोग एक छोटा सा टेस्ट करेंगे। इसके लिए हम यहाँ पर एक पेन को ले लेते हैं और ले लेते हैं। ये क्या काम आएगा आप सोच रहे हैं, दिखाता हूँ क्या काम आएगा। एंड इसके सच्चाई को जानने के लिए हमने यहाँ पर एक और smart watch ले लिया है। तो ये जो smart watch है ना, ये है बोट वेव अल्टीमा। इस वॉच में आपको 1.8 इंच का डिस्प्ले मिल जाता है। यहाँ पर आप क्लियरली ये चीज को देख सकते हैं, 1.8 इंच का यहाँ पर डिस्प्ले दिया गया। तो चलिए अभी असली टेस्टिंग करके देखते हैं। चाहे किसी भी तरह का आप डिस्प्ले को देखेंगे तो जो डिस्प्ले का मेजरमेंट होता है वो कॉर्नर से कॉर्नर होता है एंड उसके हिसाब से मेंशन किया होता है। तो यहाँ पर हम एक छोटा सा सिंपल टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक हमने यहाँ पर एक मार्किंग कर दिया। हो सकता है फोकस नहीं हो रहा है, बट जो भी हो यहाँ पर मार्किंग हमने कर दिया है। स्पेसिफिकेशन के हिसाब से इसमें आपको 1.8 इंच का डिस्प्ले मिलता है, इसमें आपको 1.9 इंच का डिस्प्ले मिलता है। तो यहाँ पर एक चीज़ आप क्लियरली देख सकते हैं, जो मार्किंग हमने किया था ब्लैक कलर का वो एग्जैक्टली दोनों में सिमिलर सा देखने को मिल रहा है। मैं आपको और भी अगर आपको लगता है कि इस साइड से ज़्यादा हो सकता है तो मैं इस साइड भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मार्किंग कर लेते हैं, एग्जैक्टली सिमिलर आपको यहाँ पर मिल जाता है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। इस साइड से अगर आप देखेंगे देख सकते हैं एग्जैक्टली सिमिलर सा देखने को मिल जाता है, कोई भी डिफरेंस आपको इन दोनों वॉच में देखने को नहीं मिलता है। सो, एक कंपनी यहाँ पर मेंशन कर रहा है 1.9 इंच का डिस्प्ले एंड दूसरा मेंशन कर रहा है 1.8 इंच का डिस्प्ले, जहाँ पर अगर आप दोनों को साइड बाय साइड देखते हैं तो एग्जैक्टली डिस्प्ले का साइज दोनों में ही सिमिलर मिलता है। वॉच के फ्रेम को देख के डिसाइड मत कीजिएगा, because ये जो फ्रेम है वो थोड़ा सा बड़ा है, इसलिए चारों साइड में आपको काफ़ी बेजल भी देखने को मिलता है। इसका जो फ्रेम है वो आपको थोड़ा सा कम मिलता है, because bezel भी आपको यहाँ पर थोड़ा सा कम मिलता है। और अगर हम मेजरमेंट लेके देखें तो यहाँ पर फोर पॉइंट टू सेंटीमीटर से थोड़ा सा कम यहाँ पर हो रहा है। एंड इसमें भी अगर आप मेजरमेंट लेके देखेंगे तो यहाँ पर भी एग्जैक्टली सिमिलर हो रहा है, 4.2 सेंटीमीटर से थोड़ा सा कम। तो यहाँ पर क्लियरली आप समझ सकते हैं कि dizo जो यहाँ पर बता रहा है कि 1.9 इंच का आपको डिस्प्ले मिल रहा है, ये सरासर एक झूठ है एंड ये चीज़ यहाँ पर आप क्लियरली समझ सकते हैं।
सो आपने देखा कि किस तरह से कंपनी यहाँ पर झूठ बोलने की कोशिश कर रहा है। मेरे पास ये एक दूसरा वॉच है, ब्रांड का नाम नहीं बताऊंगा। इसमें एक्चुअली आपको 1.9 इंच का डिस्प्ले मिलता है, इसमें 1.91 इंच का मेंशन किया गया है। बट इन दोनों को अगर आप साइड बाय साइड देखेंगे तो आप क्लियरली समझ सकते हैं कि इसका जो डिस्प्ले साइज है वो आपको काफ़ी बड़ा मिल जाता है इसके हिसाब से अगर आप कंपेयर करेंगे, जो कि इसमें और भी ज़्यादा बड़ा होना चाहिए था। तो यहाँ पर मैं साफ कहना चाहूँगा कि कंपनियाँ हमारे साथ अपने यूज़र के साथ धोखा किया है। इस वॉच को मैंने खुद परचेस किया है, मैंने भाई सत्रह सौ निन्यानवे रुपये लगाया है इस वॉच को परचेस करने के लिए, because मैंने सोचा कि इसमें आपको काफ़ी बड़ा डिस्प्ले मिल जाता है तो एक वैल्यू फॉर मनी होगा इस प्राइस के हिसाब से, जो कि अदर कंपनी नहीं दे रहा है। बट जब मैंने इसको अनबॉक्स किया तो देखा कि भाई ये तो कंपनी झूठ बोल रहा है, 1.91 इंच का बता के यहाँ पर 1.8 इंच का डिस्प्ले मिल रहा है। तो ऐसा एक कंपनी कैसे कर सकता है? रियलमी का एक सब ब्रांड है तो भाई मतलब एक्सपेक्टेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा डाउन हो गया मुझे dizo के तरफ से। इससे पहले मैंने dizo के काफ़ी सारे अदर प्रोडक्ट को यूज़ किया है, चाहे वो smart watch हो या फिर नेक बैंड वगैरह हो या फिर टी डब्ल्यू एस वगैरह हो, एंड कभी भी मैंने ऐसा नोटिस नहीं किया था। हमेशा मैंने dizo का तारीफ किया है, मैंने बहुत सारे नेक बैंड को, बहुत सारे smart watch को सजेस्ट किया है यूज़र को। बट इसके बाद मैं शायद ही dizo का और कोई प्रोडक्ट फिर से परचेस करके चैनल पर उसका रिव्यू लेके आऊँ। मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि इसका डिस्प्ले का क्वालिटी कैसा है, आउटडोर विजिबिलिटी किस तरह का है। भाई कंपनियां यहाँ पर झूठ बोल रहा है, ये चीज़ को हम कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं? क्योंकि मेरे जैसा बहुत सारे यूजर और भी हो सकता है जो कि इस 1.91 इंच के डिस्प्ले को देख के इस वॉच को परचेस किया है। किस एंगल से ये 1.91 इंच का डिस्प्ले है? भाई dizo से कोई अगर इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर कोई नहीं भी देख रहा है तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई dizo तक इस वीडियो को पहुंचा दो। एंड मुझे भाई आंसर चाहिए कि किस एंगल से ये 1.91 इंच का डिस्प्ले होता है, समझाओ भाई, हमें भी समझना है, क्योंकि ऐसा तो यहाँ पर क्लियरली मैं देख पा रहा हूँ कि ये चीज़ नहीं है। तो इस बारे में आपका क्या सोच है, आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। अगर आपको लगता है कि हाँ इस झूठ के साथ भी इस वॉच को परचेस करना चाहिए तो हम इसका एक डिटेल रिव्यू वीडियो बना देंगे। अगर आपको नहीं लगता है कि भाई इस झूठ के साथ इस वॉच को तो बिल्कुल परचेस नहीं करना चाहिए, तो इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म कर देते हैं। तो दोस्तों अंत में मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि इस वॉच को आप बिल्कुल भी परचेस मत कीजिएगा। अगर आप इसको परचेस करते हैं तो कंपनी को एक इनकरेजमेंट मिलेगा एंड फ्यूचर में वो इस तरह का काम और भी करेगा। हो सके तो इस बात को कंपनी तक पहुंचाओ कि आप 1.91 इंच का बोल के आप उससे कम साइज का डिस्प्ले का यूज करें, ऐसा आप क्यों कर रहे हैं, ताकि कंपनी इस चीज़ को फ्यूचर में सुधारे और ऐसा काम करने से पहले 10 बार सोचे। तो मैं तो बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूंगा। एंड साथ ही बाकी सारा चीज़ें भी अगर आप देखेंगे, जैसा कि नोटिफिकेशन का फॉन्ट वगैरह हो गया, या फिर वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट नहीं मिलता है, कैलकुलेटर नहीं मिलता है, गेम्स नहीं मिलता है, इसके अलावा जो बिल्ड क्वालिटी है या फिर जो स्टैप का क्वालिटी वगैरह वो भी मुझे एकदम भी अच्छा नहीं लगा। हाँ, एक ही चीज़ मुझे अच्छा लगा कि जो माइक का क्वालिटी है, जो कॉल क्वालिटी है, वो आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। हाथ को दूर रख के भी अगर आप बात करते हैं तो भी काफ़ी सारा आवाज़ आपका कैप्चर करता है एंड स्पीकर का जो लाउडनेस है वो भी आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है। इसके अलावा बाकी और कुछ भी मुझे खास नहीं लगा। तो मेरा सजेशन तो रहेगा कि आप इसको बिल्कुल भी परचेस मत कीजिएगा। एंड फिर भी अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। एंड इसके जगह पे दो हज़ार रुपए के अंदर आने वाला कुछ best smartwatch का लिंक मैं आप डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल बस आज के लिए इतना ही था। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो लोग गलती से इस वॉच को परचेस ना कर ले। एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, बिकॉज इसी तरह का वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।